हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल jobfunda Club में। दोस्तों, आज की जो वैकेंसी की अपडेट आई है ये ओपी जिंदल स्कूल से आई है दोस्तों, और इसमें हम लोग देखेंगे कौन-कौन से सब्जेक्ट की बात की गई है, इसका एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कैसे करना है और अप्लाई कैसे करना है, इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या-क्या होने वाला है, सारी चीज़ों की बात करेंगे फ्रेंड्स हम इसमें। तो आप लोग इसी के साइट पर है, देखिए आप लोग जैसे कि मेरे स्क्रीन पर देख रहे हैं, आप इसी साइट पर है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, तभी आप लोगों को समझ में आएगा कि इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या-क्या होने वाला है और इसमें एप्लीकेशन फॉर्म आपको कहाँ से मिलने वाला है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग मेरी स्क्रीन पर देख रहे हैं, जो वैकेंसी आई है ये ओपी जिंदल स्कूल रामगढ़, रामगढ़ कहाँ पर है तो आप लोगों को पता है, ये जो है ये झारखंड में है दोस्तों। तो यानी कि ये जो वैकेंसी आई है ये झारखंड से आई है। तो अब देखिए, जैसा कि मैंने आप लोग को कहा था, इसकी रिक्रूटमेंट को भी देख लेते हैं कि रिक्रूटमेंट कहाँ पर है। तो देखिए आप रिक्रूटमेंट सेक्शन यहाँ पर जो न्यू न्यू करके दिखा रहा है इस पर क्लिक करेंगे तो आप वहाँ पर पहुँच जाएंगे दोस्तों, जैसा कि आप लोग सामने देख सकते हैं। तो देखिए ये जो प्रभात खबर में यानी कि न्यूज़पेपर में पब्लिश हुई है ग्यारह तारीख को। तो देखिए अब हम इसमें देख लेते हैं कि कौन-कौन से टीचर्स इनको रिक्वायर्ड हैं। तो यहाँ पर एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आपकी स्पोकन इंग्लिश काफ़ी अच्छी है, फ्लुएंट है, तो आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर जो कैंडिडेट हैं वो फोर्टी इयर्स के नीचे होने चाहिए। अगर आप फोर्टी इयर्स के अबव भी हैं तो भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, बट प्रेफरेंस जो है वो फोर्टी इयर्स के, फोर्टी इयर्स के बिलो की जो एज के लोग हैं उनको दी जाएगी। तो PGT में देखिए आप लोग जो सब्जेक्ट देख रहे हैं, मैं बता दूं आप लोगों को, PGT में जो सब्जेक्ट्स है फ्रेंड वो है इकोनॉमिक है, इंग्लिश है, मैथ्स है, कंप्यूटर है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है और फाइन आर्ट्स है। उसके बाद TGT में जो सब्जेक्ट्स है वो इंग्लिश है, मैथ्स है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, कंप्यूटर साइंस है। उसके बाद PRT में आप लोग देख रहे हैं इंग्लिश है, मैथ्स है, संस्कृत है और कंप्यूटर साइंस है दोस्तों। अब हम इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात कर लेते हैं। तो इसमें जो है वो मास्टर डिग्री होनी चाहिए minimum three years of experience के साथ। यानी कि यहाँ पर दोस्तों क्या बात की गई है कि अगर आपने मास्टर डिग्री की हुई है और आपके पास थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस है और आपने साथ में बीएड किया है तो आप यहाँ पर एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। उसके बाद दूसरा जो से-, मतलब क्राइटेरिया है जो कंप्यूटर साइंस वगैरह के लिए अप्लाई करेंगे स्टूडेंट्स, उनके लिए देखिए B C A, M C A, B Tech, uh, from computer science. उसके बाद आप लोगों को कैसे करना है तो send an application resume through email, यानी कि आज ये अभी एडवर्टीज़मेंट ग्यारह तारीख को पब्लिश हुई है, बराबर। तो ग्यारह तारीख से लेकर आपको फिफ्टीन डेज़ के अंदर ही इसको अप्लाई करना है फ्रेंड्स। तो आप लोग समझ जाइए, मैंने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता दिया, सब्जेक्ट्स बता दिया और इसमें मैंने ये भी बता दिया कि अगर आप लोगों की रिटर्न और स्पोकन इंग्लिश काफ़ी अच्छी है तो आप लोग यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आप लोगों को क्या है कि आप लोगों को अपना रेज्यूमे, इनकी जो ईमेल आईडी जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं स्क्रीन पर दिखाई दे रही है, ईमेल आईडी है, इस पर आप लोग और मोबाइल नंबर भी है, जैसे इनकेस आपको कोई डाउट होता है, कोई क्वेरीज होती है तो आप लोग कॉल करके पूछ सकते हैं। और यहाँ पर ईमेल आईडी है, देखिए इस पर आप लोग अपना एक अच्छा सा रेज्यूम बनाकर, जैसे आपने ऑनलाइन में कोई एक्सपीरियंस गेन किया है या मतलब अभी पैंडमिक में आपने कोई ऑनलाइन कोर्सेज़ वगैरह टीचिंग के मतलब फील्ड में की है, तो वो सारी चीज़ों को अपने रेज्यूम में ऐड करिए फ्रेंड्स, क्योंकि इसका काफ़ी वेटेज मिलता है। और इसको 15 डेज़ के अंदर ही आप लोगों को अप्लाई करना है। और यहाँ पर देखिए साफ-साफ लिखा है कि जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट हैं उन्हें कॉल किया जाएगा इंटरव्यू के लिए। आप लोग अप्लाई करते हैं और आप लोगों को उनका मतलब आप लोग उनकी क्राइटेरिया के साथ खरे उतरते हैं तो वो लोग आप लोगों को डेफिनेटली कॉल करेंगे इंटरव्यू के लिए। तो फ्रेंड्स अभी हम लोग एप्लीकेशन फॉर्म को भी डाउनलोड करके देखेंगे। वीडियो में आगे बढ़ूँ इससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आप लोगों ने अपने इस प्यारे से चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों को मेरे चैनल पर डेली, चाहे वो टीचिंग जॉब हो, नॉन टीचिंग जॉब हो, Work From Home हो या ऑनलाइन कोई वर्क होता है या फिर उसके बाद कहीं ऐसे कोई नॉन सेक्टर गवर्नमेंट की जॉब होती है, सारी चीज़ों की जानकारी आप लोगों को दोस्तों मेरे चैनल पर मिलती है। और वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक भी कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिए। तो चलिए यहाँ पर देखिए दिया है, जैसा कि स्क्रीन पर आप लोग देख रहे हैं, मेथड क्या है अप्लाई करने का। तो देखिए submit an application in prescribe format, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था। यहाँ पर जो एप्लीकेशन फॉर्म हम लोग डाउनलोड करेंगे उसको हमको डाउनलोड करना है, उसमें सारे डिटेल्स भरनी है और अपने रेज्यूमे के साथ इसको मेल करना है। देखिए एसेंशियल क्या है कि कवर लेटर, लेटेस्ट रेज्यूम, मतलब अभी जैसे मैंने कहा था कि जो भी अपडेट आपने की होगी वो सारे अपडेट के साथ resume, duly filled in application form download from the school website. तो यहाँ पर हम लोग क्लिक करके एप्लीकेशन फॉर्म को देख लेते हैं फ्रेंड्स। जैसा कि मैंने क्लिक कर दिया है, एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड हो रहा है। फिर मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। देखिए दोस्तों क्लिक करते ही देखिए एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड हो गया। देखिए एप्लीकेशन फॉर्म ऐसा है, तो आप लोगों को इसको डाउनलोड करना है। उसके बाद ही आप इसमें कुछ ना कुछ चेंजेस कर पाएंगे, मतलब जो भी चीज़ें हैं एडिट वगैरह कर लेंगे। तो देखिए नेम डालना है, सब्जेक्ट है, एड्रेस है, ईमेल आईडी है, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ है, फोटोग्राफ है, कॉन्टैक्ट नंबर, एज, उसके बाद देखिए आपका मार्टिकुलेशन, देखिए डिग्री बोर्ड, फिर इंटरमीडिएट, फिर ग्रेजुएशन जो भी है आपने कितने परसेंटेज अचीव किए हैं, ये सारी चीज़ें। आप एम फिल पी एच डी हैं तो ठीक है, और बी एड किया है तो उसमें हाँ करिए दोस्तों। फिर देखिए एक्स्ट्रा जो सारी चीज़ें, फिर एक्सपीरियंस ओनली इन स्कूल, अगर आपने एक्सपीरियंस स्कूल में गेन किया, जैसे बहुत सारे लोग बोलते हैं क्लासेस वगैरह का भी एक्सपीरियंस प्रेफर करेंगे क्या, तो नहीं, इन्होंने साफ साफ मेंशन किया है कि अगर आपने मतलब स्कूल के एक्सपीरियंस आपके पास है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। देखिए यहाँ पर तीन बोर्ड दिया हुआ है, C B S E, I C S E और स्टेट बोर्ड। तो अगर आपने स्टेट बोर्ड का भी एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं आराम से। उसके बाद देखिए लास्ट ड्रॉन सैलरी, आप कितना सैलरी अपना बता सकते हैं, वो आपकी जो एक्सपेक्टेशन होगी वो आप डाल दीजिए। फिर यहाँ पर देखिए आपको सिग्नेचर करना है फ्रेंड्स। तो आपको समझ में आ गया है कि एप्लीकेशन फॉर्म कैसे डाउनलोड करना है। साइट पे मैंने विजिट ले करके आपको दिखाई दिया है फ्रेंड्स। तो अब मैं आप लोगों से इतना ही कहूँगी कि आप लोगों को अगर कोई डाउट है तो मुझसे पूछिए, और अगर आप लोग इंटरेस्टेड है इस जॉब में तो आप लोग अप्लाई करिए जल्द से जल्द दोस्तों। लास्ट डेट का वेट मत करिए, अप्लाई करिए, अच्छे से फॉर्म वगैरह को फिलअप करके अप्लाई करिए फ्रेंड्स। और कोई डाउट होगा तो मुझसे पूछिए, मैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर आपकी मदद करूँगी। तो इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, मैं मिलूँगी आप लोगों से अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। All the best.